बिहार में कैबिनेट विस्तार के बाद Cm Nitish Kumar Delhi रवाना हो गए। कल Cm Nitish Kumar ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की थी। आज Cm Nitish Kumar की मुलाकात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से हुई है। Pm Narendra Modi से मुलाकात करने Cm Nitish Kumar संसद भवन के अंदर पहुंचे और जहां उनकी मुलाकात हुई है। मुलाकात के दौरान की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। Pm Narendra Modi और Cm Nitish Kumar की मुलाकात हुई है। संसद भवन के अंदर मुलाकात हुई है, क्योंकि Pm Narendra Modi के व्यस्त शेड्यूल को देखते हुए Cm Nitish Kumar ने संसद भवन के अंदर ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करने का फैसला किया। किस तरीके से Cm Nitish Kumar और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक फ्रेम में नजर आ रहे हैं, ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। लेकिन इस बीच Cm Nitish Kumar क्या कुछ कह रहे हैं, जरा सबसे पहले आप सुनिए।
इस चुनाव के बाद, बिहार के चुनाव के बाद तो आने का मौका नहीं मिल पाया था। वैसे तो जैसे ही चुनाव संपन्न होता था उसके तत्काल बाद ही आया करते थे, लेकिन कोरोना के कारण जो आवागमन में काफ़ी कमी रही है उसके चलते हुआ। लेकिन अब तो लगभग तीन महीना पूरा होने वाला है, तो ये तो बहुत आवश्यक और बहुत ज़रूरी था यहाँ करके मिलना। तो आज मिले हैं, काफ़ी देर बातचीत होती रही आपस में, सब कुछ तो सब तो सारी चीज़ों से परिचित हैं, कोई अपनी तरफ से कोई चीज़ बताने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन मिलना बहुत आवश्यक था तो मुलाकात हो गई और बहुत चीज़ों पर चर्चा होती रही। जो कुछ भी उनका जो एक्सपीरियंस है और जो कुछ भी यहाँ से के माध्यम से कर रहे हैं, सब चीज़ों को तो हम लोग जानते ही हैं और वहाँ भी जो कुछ भी हो रहा है उसके बारे में भी परिचित हैं। तो इन्हीं सब चीज़ों पर यूं ही पर्यावरण जैसी चीज़ों पर, शिक्षा जैसी चीज़ों पर, जैसे होता है इंफ्रास्ट्रक्चर उसके बारे में, तो इन सब चीज़ों के बारे में, नई टेक्नोलॉजी, इन सब चीज़ों पर यूँ ही हम लोग बातचीत करते रहे। कोई स्पेसिफिक कोई स्पेसिफिक ये नहीं कि यहाँ के लिए ये हो जाए, ये सब बात नहीं थी, क्योंकि वो तो हर चीज़ को जानते ही हैं। और आप जानते हैं कि जो हम लोग चुनाव लड़े तो उस समय भी आगे क्या करेंगे इसके बारे में कहा गया था, और जब सरकार बन गई तो आपस में बैठ करके एनडीए में एक एक चीज़ को तय करके कैबिनेट का डिसीजन ले लिया गया, सात निश्चय दो का, आत्मनिर्भर बिहार बनाने के लिए। तो जो कुछ भी हो गया और कई चीज़ों के बारे में तय हो गया, उस पर हम लोग तो निर्णय ले करके, और अब जो इस बजट के बाद यानी अगले फाइनेंशियल ईयर से उसका तो एग्जीक्यूशन शुरू हो जाएगा। तो ये सब बात तो हम लोगों की पहले से है, इसलिए कोई स्पेसिफिक आ, कोई खास बात की आवश्यकता नहीं थी और सब चीज़ों पर।
सर 19 लाख लोगों को रोजगार देने की जो बात कही गई थी और बाकी इसलिए डबल इंजन की सरकार में विकास कैसे होगा और 19 लाख लोगों को रोजगार कैसे मिलेगा, दो महत्वपूर्ण मुद्दे हैं।
देखिए, विकास तो बहुत हो रहा है। एक तो आजकल क्या चल रहा है ना कि जो पॉजिटिव चीज़ें हैं उनके बारे में चर्चा कम होती है। जब कोई यूं ही बयान देता है अनाप शनाप, वही सब चलते रहता है। जरा आप देख लीजिए कि बिहार में कितना ज़्यादा एजुकेशन का विकास हुआ है, कितना ज़्यादा सड़कों का निर्माण हुआ है, कितने लोगों को काम करने का मौका मिला है, कितना व्यापार बढ़ा है। हाँ, उद्योग उस तरह से नहीं बढ़ा, लेकिन देख लीजिए व्यापार कितना बढ़ा है। पहले क्या था, आमदनी कितनी बढ़ी है, राज्य का जो बजट है आप उसको देख लीजिए। कहाँ जब हम लोग आए थे तो मुश्किल से चौबीस हज़ार करोड़ रुपए का भी नहीं था, अब देखिए तो दो लाख करोड़ रुपया से ज़्यादा का हो रहा है। तो हर तरह से सब काम हो रहा है डेवलपमेंट के काम में शुरू से, और जितना हम लोगों ने कर दिया। अब देखिए हर घर बिजली पहुंचा दिया हम लोगों ने, हर घर नल का जल लगभग बहुत कम थोड़ा बचा है जो कि काम चल रहा है, हर घर तक पक्की गली और नाली का निर्माण, हर घर में शौचालय। अब जो बात है कि हर चीज़ को मेंटेन भी हम लोग करेंगे, ऐसा नहीं है कि सिर्फ नल का जल पहुंचा दिया और उसका अगर मेंटेनेंस नहीं होगा तो ठीक नहीं होगा। तो इस पर अब हम लोगों का ध्यान कि हर चीज़ को ठीक ढंग से मेंटेन करना है, एक एक चीज़ को देखना है। अगर कोई सड़क का निर्माण करेंगे तो हम लोगों ने तो बना दिया है कि मेंटेनेंस करना एक तरह से नियम होगा, तो एक एक चीज़ हम लोग कर रहे हैं। तो जहाँ तक डेवलपमेंट की बात उसमें, और जहाँ तक रोजगार की बात है, जब हम लोगों को मौका मिला उसके पहले जो लोग थे कहाँ किसी को रोजगार देते थे, अब कितने लोगों को रोजगार मिला। चाहे देख लीजिए सरकारी सेवा में देख लीजिए, आप पुलिस में देख लीजिए, और कितना महिलाओं को आप जरा देख लीजिए, पढ़ाने में ही नहीं रोजगार में भी और जनप्रतिनिधित्व के रूप में भी किस तरह से हम लोगों के यहाँ महिलाएं आगे बढ़ी हैं। पहले कितना कम लड़कियां पढ़ पाती थी आगे, अब आज देखिए तो लड़का लड़की बराबर। तो जो काम हुआ है एक्चुअली इन सब चीज़ों पर पहले चर्चा होती थी, आजकल क्या हो रहा है ना कि इन दिनों थोड़ा जो पॉजिटिव चीज़ें हैं उसको किनारे करके कुछ कुछ करता है। तो आपको हम बताना चाह रहे हैं कि हम लोगों ने जो भी बात कहा है, घोषित किया है कि रोजगार बढ़ेगा, सरकारी सेवा गैर सरकारी क्षेत्र में हर जगह रोजगार के अवसर बढ़ेंगे, लोगों को मौका मिलेगा, और उसी दृष्टिकोण से हम लोग काम कर रहे हैं डेवलपमेंट का।
सर विशेष राज्य दर्जा की मांग विपक्ष उठा रही है,
हाँ, विपक्ष उठा रहा है।
नहीं तो हमारा पहले ही से है ना, आज कोई नई मांग नहीं है।
आपका भी पुराना मुद्दा था।
इसके लिए तो आप जानते हैं कितना हम लोग इसके लिए मूवमेंट किए हैं, कितना दिल्ली में ही कैसा आपको याद होगा, हर तरह से हम लोग किए हुए हैं, वो तो सारी बातें दी हुई हैं।
सर विपक्ष आरजेडी की तरफ से भी मांग उठी थी कि पटना विश्वविद्यालय को केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा और कृषि आधारित उद्योग के लिए स्पेशल पैकेज और नेपाल से जो हर साल बाढ़ आता है उसके लिए आप मांग करें केंद्र सरकार तक नेपाल से कुछ समझौता करे, तो इस पे कुछ बात हुई है कहीं तीन मुद्दों पे?
नहीं, उनको कोई बहुत ज़्यादा समझ उमझ नहीं है, वो अपना पूछ तो लेना चाहिए ना कि जब पंद्रह साल रहे तो कुछ किए थे, तो सब तो कोई मतलब कोई है नहीं। अरे मांग तो कोई करता ही रहेगा, लेकिन जहाँ तक सवाल है पटना विश्वविद्यालय को केंद्रीय विश्वविद्यालय बनाया जाए, लोगों को पता है, जब हम एमपी थे तो कितना बार बोले, उसके बाद भी कितना बार बोले, वो नहीं हो पाया।
हम्म, हम्म।
और इसके बाद भी हम लोग बोले, अब कुछ हो नहीं रहा। लेकिन पटना विश्वविद्यालय के लिए आप सोच लीजिए, हम तो इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़े थे, तो उसको जब हम केंद्र में श्रद्धेय अटल जी की सरकार में हम मंत्री थे, तो इंजीनियरिंग कॉलेज को एनआईटी बनवाए कि नहीं बनवाए?
जी।
बन गया अलग से, स्पेशल जो एनआईटी बना था वो अलग अलग, वो बिहार झारखंड एक था तो झारखंड इलाके के किया गया, जबकि बिहार और झारखंड अलग हो गया था। तो मेरे अनुरोध पर वहाँ हुआ। और आप जान रहे हैं कि पटना मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल है, अब उसको देख लीजिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर का, और कितना बड़ा हम लोग बनवा रहे हैं,
हम्म,
किस तरह से उसके लिए काम कर रहे हैं राज्य की तरफ से। तो ऐसा थोड़ी है कि कहीं पर कोई राज्य की तरफ से काम नहीं या कई प्रकार का काम हो रहा। और जहाँ तक एग्रीकल्चर की बात, इन लोगों को पता है, एग्रीकल्चर रोड मैप जो हम लोग काम कर रहे हैं 2008 से, और कितना ज़्यादा बढ़ा है, किस तरह से बढ़ा है, पहले कितना हो रहा था, उत्पादकता क्या थी किसी भी चीज़ की, आज उत्पादकता डबल हो गया, कई चीज़ों का बढ़ा है।
हम्म,
तो देखिए हम लोग तो सारा काम कर रहे हैं। आज अभी लोग थे तो कभी कोई प्रोक्योरमेंट करते थे, आप बताइए कितना प्रोक्योरमेंट करते हैं हम लोग पैक्स के माध्यम से।
हम्म,
तो ये सब काम तो हम लोग करते ही हैं, लेकिन कोई भी पार्टी है भाई, उसको कुछ बोलना कहना ये सब तो है ही। और जहाँ तक नेपाल की बात है तो आप जानते नहीं हैं नेपाल के साथ किस तरह से इन दिनों जो नेपाल की स्थिति हुई है, कई तरह की कठिनाई आई है।
हम्म,
तो हम तो खुद भी कोरोना के दौर में भी जो फ्लड आया था, एकदम बिल्कुल बॉर्डर पर जा करके हम और कहा कि भाई इसको यहाँ पर ज़रूर करो ताकि बच सके।
जी।
तो हम लोग तो करते ही रहते हैं। लेकिन अब देखिए कोई बोलते हैं तो बोलना चाहिए, और बोलेंगे तभी कुछ पब्लिसिटी मिलती है, तो उससे हमको कोई मतलब नहीं है,
जी। सर एक आखिरी सवाल।
किसानों
वो करता रहे। और कितना ज़्यादा हुआ है और किसान के लिए
सर
कि, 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 किसान आंदोलन को लेकर जो आंदोलन चल रहा है तीन जो कानून जी उस पर सर आप क्या जी।
तो हम लोग जितना देखिए ना वो क्या चल रहा है, तो बिहार में थोड़ी है, आप तो देख लीजिए, पता कर लीजिए, ठीक से सर्वे कर लीजिए। तो
सर राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति से भी
सर एक आखिरी
नहीं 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 एक मिनट।
मिलेंगे क्या?
जी जी हाँ,
राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति से भी?
सर एक
तो आप
सर सर
सर एक
जो आप जानते ही हैं जो राष्ट्रपति हैं वो बिहार के
मेरा सवाल इस संदर्भ में था।
बिल्कुल।
रहे थे गवर्नर, वहाँ से बने, तो हम आ गए हैं तो उनसे नहीं मिले। और उपराष्ट्रपति जी हैं तो जब श्रद्धेय अटल जी की सरकार थी, आपको मालूम है ना हम लोगों का क्या रिश्ता, आज का नहीं है, बहुत पुराना। तो आए हैं यहाँ पर और चुनाव हुआ है, उस बाद मिलेंगे नहीं तो आज ही मिलेंगे, मिल करके जाएंगे, और किसी काम के लिए हम नहीं आए,
मेरा सवाल सर इस इस संदर्भ में है कि जो
मिलने के लिए बिल्कुल।
मिल करके और चले जाएंगे, फिर जो काम करते रहते हैं करते रहेंगे।
सर कांग्रेस समेत अपोजिशन के लोग जो कृषि बिल पर सवाल खड़ा कर रहे हैं उस पर मेरा सवाल था कि उस पर सर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए हमारा कुछ नहीं कहना है, ये लोग तो अपना करते रहते हैं, लेकिन जहाँ तक आपको हम बिहार की बात करें, इन सब चीज़ों का कोई मतलब नहीं, क्योंकि बिहार में आप देख लीजिए उत्पादकता बढ़ी है, दूसरी तरफ से प्रोक्योरमेंट कितना हो रहा है, हम लोग सब कर रहे हैं।
लेकिन जहाँ की बात है, कुछ जगहों की बात है, उसको लेकर के ये लोग बोल रहे हैं। इन लोगों को भी ठीक से अध्ययन और आकलन करना चाहिए। तो राज केंद्र सरकार के द्वारा बार बार किया जा रहा है कि जो कुछ भी हो रहा है उसमें हम कोई परिवर्तन नहीं कर रहे हैं, उसके अतिरिक्त हम सुविधा दे रहे हैं। तो ये तो बैठ करके समझना चाहिए ना भाई।
सर एक
अतिरिक्त कोई सुविधा दी जा रही है, जो काम पहले से हो रहा है उसमें किसी भी प्रकार का व्यवधान नहीं है, ये कहा जा रहा। तो कभी ना कभी तो बैठ करके बातचीत हो जानी चाहिए, तो ये चाहेंगे।
सर एक आखिरी सवाल, ये मुलाकात के बाद आपने कहा कि राज्य स्तर पे तो कई डेवलपमेंट हम लोग खुद बिहार से तो देख भी रहे हैं, लेकिन केंद्र की तरफ से क्या इस मुलाकात के बाद हम लोग ये उम्मीद जगाए कि योजनाओं में विशेष तौर पे
नहीं, मुलाकात के पहले से ही तय है। कई चीज़ों के बारे में जो आपको हमने चर्चा की है तो उसमें केंद्र सरकार का भी सहयोग है।
हम्म, हम्म,
सड़कों से लेकर के, इंस्टीट्यूशन से लेकर के कई चीज़ों में केंद्र सरकार का सहयोग, तो ये सब तो हो ही रहा है।
कुछ नई बातें जो हम लोग को देखने
तो बात हो ही गई चूंकि ना, हम लोग की तो पहले ही से बातचीत है, तो उसी हिसाब से काम हो रहा है। आज तो एक औपचारिकता
thank you so much.
उसके बारे में नहीं जानकारी, उसके उसके बारे में।
तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात किया है Cm Nitish Kumar ने संसद भवन के अंदर। उसके बाद Cm Nitish Kumar क्या कुछ कह रहे थे आपने सुना, किस तरीके से Cm Nitish Kumar बता रहे थे कि मुलाकात जरूरी था, आज उन्होंने मुलाकात किया। आपको बता दें कि हाल ही में बिहार में कैबिनेट का विस्तार हुआ है और अब बहुत जल्द Pm Narendra Modi के मंत्रिमंडल का भी विस्तार होना है। क्या जेडीयू केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल होगी, ये भी सवाल है इन तस्वीरों के साथ ही। लेकिन जिस तरीके से मुलाकात Pm Narendra Modi और Cm Nitish Kumar की हुई है, बिहार के सियासी गलियारों में भी चर्चा तेज है। आप Today Bihar News के साथ बने रहें, लगातार यहाँ खबरों का सिलसिला जारी है। धन्यवाद।